हेलो हेलो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का मैं स्वागत करता हूं इंडिया के number one study channel wifistudy पर पार्ट ऑफ Unacademy. जैसा कि आप सभी को पता है कि डेली ग्यारह बजे आपके लिए एक शानदार क्लास आती है और बात हो चुकी। हेलो, ठीक है ना, नाटक कर रहे हैं आज ये। चलिए, तो Pipe & Cistern की हम शुरुआत करने वाले हैं सभी गवर्नमेंट एग्जाम्स के लिए, और सभी से यही कहूँगा कि वीडियो को शेयर वेयर कर दीजिए। अब जो हमारा नया टॉपिक शुरू हो चुका है, टाइम एंड वर्क लगभग खत्म हो गया, पूरा खत्म हो गया। Pipe & Cistern हम शुरू करेंगे और जो टाइम एंड वर्क के जो बचे हुए क्वेश्चंस थे वो भी हम करने वाले हैं। अब ये कोई अलग चैप्टर नहीं है Pipe & Cistern, ये टाइम एंड वर्क का ही एक पार्ट है, है ना, और उस पार्ट के अकॉर्डिंग हम पढ़ने वाले हैं। साढ़े बारह बजे आपका क्या होगा, क्रैक द Maths साढ़े ग्रुप डी के लिए जो होता है। पाँच बजे मेरा नया फाउंडेशन बैच चालू हो चुका है, जो हर साल में एक बार आता है। मेरा नया बैच चालू हो चुका है, नंबर सिस्टम वहाँ चल रहा है। कल मैंने वहाँ पर रोमन नंबर, बाइनरी नंबर आज पढ़ाने वाला हूँ। रोमन नंबर कल मैंने आपको अच्छे से पढ़ाया, बहुत सारी सारी यूनिक चीज़ें हमने सीखी हैं। हमेशा से कुछ नया सीखने को आपको मिलता रहेगा। एक्सप्लोरे-, एक्सप्लोरेशन कभी खत्म नहीं होगा। तो जितना एक समय में आप पढ़ सकते हो उतना पढ़ो मेरे साथ में मिलकर, मेरे नए बैच के साथ में ssc कैटेगरी में आपको मिलेगा और ऑल एग्जाम्स के लिए आप पढ़ रहे हो। साढ़े छह बजे Target The Maths का जो टेस्ट होता है, इसका डेली टेस्ट होता है साढ़े छह बजे। एक तरीके से जो भी हम पढ़ते हैं, आज जैसे Pipe & Cistern का टेस्ट होगा, आठ बजे आपका मॉक टेस्ट होता है। तो ये जो मैं आपको टाइम टेबल बताता हूँ ये मेरा रेल, अ, डेली टाइम टेबल है। सभी गवर्नमेंट एग्जाम्स के लिए मैं पढ़ा रहा हूँ। आप अगर पढ़ने के लिए आते हो तो आपको इससे बेटर क्लास कहीं नहीं मिलेगी, पूरे पेड कोर्सेस में, पूरे यूट्यूब पे कहीं पर भी नहीं मिलेगी। पढ़ने के लिए आते हो आप, बस केवल ये देखने के लिए आते हो कि क्या चल रहा है, कैसे चल रहा है, तो आप नहीं सीख पाओगे। आपको कंटिन्यू अपना एफर्ट डालना पड़ेगा, तब जाके यहाँ से आप सीख पाओगे। ठीक है, चलिए आ, सभी टॉपिक्स को मैं पढ़ाऊंगा, आप टेंशन ना लें। और साहिल टेन एज ए कोड लगाकर आपको आ, मेरे साथ में जुड़ना है और ultimately except my paid course, my foundation batch है ना, उसके अलावा की बात कर रहा हूँ। ठीक है, चलिए, तो बस अच्छे से पढ़ाई करो। साहिल टेन कोड लगाकर मेरे पेड कोर्स में आप जुड़ सकते हैं, जो मैं मेरा चलता है स्पेशली Unacademy पर। इलेवन ए एम साढ़े छः बजे आपको Target The Maths का टेस्ट होता है, इलेवन ए एम वाली क्लास का। साढ़े छः बजे आज पाइप और सिस्टम का टेस्ट होगा। रात को आठ बजे अपना मॉक टेस्ट होता है, जिसमें मैं रैंक भी आपको देता हूं और अमेजिंग एक्सपीरियंस होता है उस मॉक टेस्ट का। आप खुद अपने आप को बेहतर महसूस कर रहे होंगे उस मॉक टेस्ट को लगाकर। चलिए साढ़े बारह बजे ये, और आपके लिए मोटिवेशनल क्वेट मैं लेकर आया हूं कि जो लोग खुद अपनी गलती नहीं मानते, वक्त मनवा लेता है।
वक्त सब मनवा लेता है। हाँ, ये उन सबके लिए है जो पीछे बहुत कुछ छोड़ के आ चुके हैं। उन्हें लगता है कि वो गलत थे और उन्हें लगता है कि वो गलत थे। हाँ, चले कोई बात नहीं, चलता रहेगा। लेकिन ये बात बिल्कुल सही है, जो लोग अपनी गलतियाँ आज खुद नहीं मानोगे, पढ़ाई के तौर पर भी अगर मैं बात करूँ इस चीज़ के लिए, अगर आप अभी एक्सेप्टेशन नहीं लाओगे ना अपने अंदर कि यार आप प्रैक्टिस नहीं कर रहे हो, आप टेस्ट नहीं लगा रहे हो, आप मेहनत नहीं कर रहे हो प्रॉपर, तो वक्त बता देगा सब। हाँ? चलिए, और जीवन में अगर सफल होना है तो पाँच वाक्य को कचरे के डिब्बे में डाल देना। अब ये क्वेश्चंस हम ले लेते हैं जो कि कल के थे, मैं इसमें टाइम नहीं दूँगा। ए और बी मिलकर किसी काम को तीन दिन में समाप्त कर सकते हैं, दोनों मिलकर काम शुरू करते हैं, लेकिन दो दिन के बाद बी काम छोड़ देता है। यानी कि ए और बी का रिमेनिंग काम कितने दिन का बचा हुआ है, एक दिन का ही तो बचा हुआ है। अब बी काम छोड़ देगा तो काम अगले दो दिनों में समाप्त हो जाता है, यानी कि दो दिन अकेले ए काम करेगा, यहां से एफिशिएंसी निकल जाएगी ए बराबर बी, तो टोटल वर्क कितना हो जाएगा, ए बराबर बी है तो टोटल वर्क अपना निकल कर आ रहा है ए और बी मिलकर एक प्लस एक तीन दिन में कर रहे थे, यानी कि छह आपका टोटल वर्क आ रहा है। तो बी अकेला कितने दिन में करेगा, छह दिन में। अमेजिंग क्वेश्चन था, आसान था, सिक्स डेज, हाँ आराम से आप आंसर दे सकते हैं बिना किसी टेंशन के, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन आप बनाएँगे मेरे साथ। ए और बी मिलकर किसी काम को तीस दिन करते हैं, वे बीस दिन काम कर लेते हैं और फिर बी छोड़ जाता है। तो सेम कॉन्सेप्ट है कि वो बीस दिन की बात आ गई, अब यहां पर आंसर छह की जगह साठ आ जाएगा। Same same to same question है, आंसर छह की जगह कितना हो जाएगा, साठ हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, ठीक है, पी और क्यू एक दिन के मिलकर काम करते हैं, एक कार्य को मिलकर पांच दिन में करते हैं। पी की कार्य करने की गति दुगनी तथा क्यू की कार्य करने की गति आधी हो जाती है तो चार दिन में। देखो वही M D H, P plus Q मिलकर जिस काम को पांच दिन में कर रहे हैं तो पी की जो एफिशिएंसी है वो तो डबल कर दो और क्यू की जो आधी कर दो और काम चार दिन में कर दो, तो यहां बस अपना मामला सेट हो जाता है। जैसे कि आपके सामने ये है five P plus five Q बराबर आठ पी प्लस टू क्यू, ये हो जाएगा सर थ्री पी बराबर three Q, P upon Q बराबर वन बाई वन, तो टोटल वर्क हो जाएगा टेन। पी अकेला कितने दिन में करेगा, दस दिन में।
टेन डेज में। ठीक है, इजीली कर सकते हो, मैं इसलिए बता रहा हूँ, कोई कोई मतलब इसमें कोई बड़ा लॉजिक नहीं है। क्वेश्चन अभी बहुत प्यारे प्यारे हैं आपके सामने हैं। देखिए इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। अलग अलग क्षमता वाले दो व्यक्ति मिलकर एक कार्य को छह दिन में करते हैं। अलग अलग क्षमता वाले दो व्यक्ति मिलकर, यदि पहला व्यक्ति अकेले चार दिन में कार्य करे, उसके बाद दूसरा व्यक्ति अकेले छह दिन में कार्य करे, तो संपूर्ण कार्य का एक बटे पांच बचेगा बचेगा। धीमी गति वाले व्यक्ति को अकेले इस कार्य को कितने, ये कॉन्सेप्ट बड़ा लाजवाब है भाई। मैं आपसे कहना चाहता हूं कि अकेला मतलब मान लीजिए एक व्यक्ति ए है, वो चार दिन कार्य करे और दूसरा व्यक्ति छह दिन कार्य करे, और अलग अलग क्षमता वाले दो व्यक्ति छह दिन कार्य करते हैं, लेकिन ये टोटल काम है। तो इन्होंने क्या किया, इतना काम किया जो टोटल काम का एक बटे पांच बच गया, यानी कि इस टोटल काम का चार बटे पांच किया हुआ है। बोलिए भाई, बहुत सही, पांच से गुणा कर दिया, बीस ए प्लस तीस बी बराबर चौबीस ए प्लस चौबीस बी। आफ्टर सॉल्विंग दिस ये हो गया सर सिक्स बी बराबर four A and A A A ratio B बराबर थ्री बाई टू। क्लियर है? टोटल वर्क क्या हो जाएगा, एफिशिएंसी निकल कर आ गई, ये दोनों छह दिन में कर रहे हैं ना, यही टोटल वर्क है। तो पांच इंटू छह आपका जो टोटल वर्क होगा तीस हो गया। धीमी गति से कौन है, बी है, वो कितने दिन में करेगा, पंद्रह दिन में। कैसा लगा, अच्छा लगा, आंसर आया सबका, वाह गजब, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट, ए और बी मिलकर किसी काम को दस दिन में पूरा कर सकते हैं। ए पांच बटे दो दिन कार्य करे और बी सत्रह बटे दो दिन कार्य करे, तो कार्य का तीन बटे पांच भाग शेष रह जाता है। सेम वही कॉन्सेप्ट देखना, ए और बी मिलकर दस दिन में कोई कार्य निपटा देते हैं, लेकिन क्या बोला जा रहा है कि ए पांच बटे दो दिन काम करे और बी सत्रह बटे दो दिन काम करे, तो ये दोनों मिलकर उस टोटल काम का कितना ही तीन बटे पांच बच जाता है, यानी कि इन्होंने दो बटे पांच काम ही किया होगा। एग्री करते हो नहीं करते हो? टोटल काम का दो बटे पांच काम ही तो किया होगा। क्वेश्चन को पढ़ना सीख जाओगे ना तो तुम फोड़ दोगे क्वेश्चन, ये मेरे को विश्वास है तुम पे। आई बात समझ में? बोले ठीक है, अब सॉल्व करते हैं इसको बस। बी अकेला, तो मैं पांच दूनी दस, तो ये हो गया sir four A plus four B बराबर टू पॉइंट फाइव ए लिखो इसको, है ना, ज्यादा आसानी से कट पाएगा, और आठ पॉइंट पांच बी, तो फोर पॉइंट फाइव बी बराबर वन पॉइंट फाइव ए।
तो ए अपॉन बी बराबर हो जाएगा three ratio one. What is the total work? Total work चार चालीस, और बी अकेला कितनी देर में कर रहा है? चालीस, क्योंकि बी की एफिशिएंसी एक है। मजा आ रहा है? अब ऐसे तो क्वेश्चन बनते हैं। नेक्स्ट, ओ अच्छा क्वेश्चन है। ए और बी ने साथ में मिलकर आठ दिनों में पूरा किया। ए ने अपनी क्षमता को आधा कर लिया, बी ने अपनी क्षमता को तीन गुना कर लिया, और वही काम चार दिन में हो गया। कम ऑन, चुटकियों में। ए और बी मिलकर आठ दिनों में कोई काम करते हैं। ए ने अपनी क्षमता को आधा कर लिया और बी ने अपनी क्षमता को तीन गुना कर लिया, तो चार दिनों में काम हो गया। Very good. सो बेसिकली आठ ए प्लस आठ बी बराबर two A plus twelve B, six A बराबर फोर बी, ए अपॉन बी बराबर हो गया two by three. Got it? Total work will be चालीस, आठ पंजे चालीस। सो ए अकेला कितने दिन में करेगा? बीस दिन में। क्या कहते हो भाई, मजा आ रहा है? अच्छा लग रहा है? अमेजिंग, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट करेंगे। देखिए, ए की दक्षता बी से दुगनी है। Efficiency of A is twice of B. दोनों ने एकांतर दिन में काम किया, अल्टरनेटिव वाला काम है। शुरू ए ने किया और कुल 45 दिनों में काम को पूरा किया। सी अकेले उसी काम को 34 दिन में कर सकता है। बी और सी मिलकर कितने दिन में उस काम 75% हिस्सा करेंगे? अभी क्वेश्चन बड़ा ही लाजवाब है भाई। यहां आपको थोड़ा सा लग सकता है कि यार हम क्या सीखें क्या नहीं सीखें, प्रॉब्लम भी आ सकती है, लेकिन क्वेश्चन बड़ा मजेदार है। आप मुझे बताइए यार कि जो ए और बी है उन्होंने कितने दिन काम किया होगा? 45 दिन है और ए शुरू कर रहा है, तो मैं कह सकता हूं 44 को तो बांट दो 22 और 22, और ए 45वां दिन अलग से करेगा, यानी कि ए उसी काम को 23 दिन ए ले रहा है और बी 22 दिन ले रहा है। क्या ये बात मुझे अब आपको समझाने की जरूरत है क्या कि ये कैसे हुआ? बोलिए भाई साहब, आपसे पूछ रहा हूं, नहीं जरूरत है ना? और आपको पता है सर ये दो की एफिशिएंसी से काम करता है, यानी कि 46 काम तो ये हो गया और 22 काम ये हो गया। क्या मैं ये कह सकता हूं कि टोटल काम 68 हो जाएगा? Efficiency into time, efficiency into time, total work आ गया। अब ये बोल रहा है सी अकेले उसी काम को 34 दिन में करता है, यानी कि एफिशिएंसी ऑफ सी कितना हो जाएगा? 68 upon thirty four, it will be 2, यानी कि 2 आ गया। तो बी और सी मिलकर कितने दिनों में करेंगे? बी और सी, यानी कि 3 की एफिशिएंसी से काम 68 है, उसका 75% 3 की एफिशिएंसी से करवा रहे हो आप 17 दिन में।
सच बताइएगा कैसा लगा क्वेश्चन, मजा आया या नहीं आया? पॉइंट टू पॉइंट हम बात करते हैं टाइम एंड वर्क में हमेशा, हमें ज्यादा उतावला नहीं होना है, हमें जो कहता है वो करना है, मामला सेट है। मजा आ रहा है ये भैया बात। चलिए अब इसको भी आप देखिए, सेम टाइप का है। बी की क्षमता ए से 50% ज्यादा है। ए से 50% ज्यादा का मतलब अगर ए की 2 है तो बी की 3 होगी, क्योंकि 50% होता है 1/2। अगर जिससे ज्यादा है तो 2 से 1 ज्यादा यानी कि 3। दोनों ने एकांतर काम किया और बी ने शुरू किया और 35 दिन लगे, तो ए और बी ये तो एफिशिएंसी का रेशो हो गया भाई। दिन का रेशो बताओ, टाइम का रेशो। 35 दिन लगे और बी ने शुरू किया तो 35 को पहले आप 17 17 में बांट दो, तो क्या आप डायरेक्टली कह सकते हो कि 18 दिन इसने किया होगा और 17 दिन इसने किया होगा। 18 दिन बी ने ज्यादा क्यों आया? क्योंकि बी ने काम शुरू किया है आज। तो देखो सर टोटल वर्क निकालोगे तो 34 प्लस अठारह तिया चौवन, it will be 88। सी उसी काम को सी की एफिशिएंसी निकाल लेते हैं। सी की एफिशिएंसी आ गई 88 अपॉन 20 दिन यानी कि 4.4। ए और सी मिलकर कितने दिनों में करेंगे? ए और सी मिलकर तो 6.4 की एफिशिएंसी से 88 काम को करना है, तो कर लेते हैं, कोई परसेंटेज परसेंटेज नहीं है। 8 से काटा 110 बार, 8 से काटा 8 बार, पचपन बटे चार, आंसर कितना आ जाएगा? सोलह तेरह चौके बावन, C, option number C answer हो गया। मजा आ रहा है, फील आ रहा है कि टाइम एंड वर्क तो यार कुछ भी नहीं था, ऐसे ही घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछ सकता है बस, और कुछ नहीं कर सकता। ये देख लो आप, मतलब एक सिस्टम है, उस सिस्टम के अकॉर्डिंग आप चल रहे हो तो आपको कौन बीट करेगा मेरे को बताओ। अब, अब पूछेंगे बच्चे 6.4 कैसे आया, आप बताओ कैसे आया भाई। पूछा क्या गया है, ए और सी मिलकर, तो आपको ए की एफिशिएंसी देखनी है, it will, ये 2 है और सी की एफिशिएंसी 4.4 है, दोनों को मिला दोगे तो 6.4 नहीं होगा क्या? वो फिर क्वेश्चन पढ़ने में कमी है भाई, उसमें फिर आप, मैं या कोई भी कुछ नहीं कर सकता। ओ सुपर्ब क्वेश्चन है, इसके लिए मैं समय देता हूं, आप ट्राई करिए, मुझे काफी अच्छा ये क्वेश्चन लगा और ये प्री में आया हुआ क्वेश्चन है, प्री में आईबीपीएस एसओ में आया हुआ था, स्पेशलिस्ट ऑफिसर में। आप निकाल के बताइए इसको।
चलिए स्पेशलिस्ट ऑफिसर में आया हुआ क्वेश्चन है प्री में। तो क्वेश्चन आसान है, बस करने वाला हो, पुश करने वाला हो तो क्वेश्चन बन जाएगा, वरना दिक्कत आती है। देखो ऑब्वियस सी बात है। चलिए मैं पूरा तरीका बताता हूं इस क्वेश्चन को कैसे कर पाएंगे आप। 24 लड़कियां एक प्रोजेक्ट को 4 दिन में काम करती हैं, उसका 1/9 भाग पूरा करती हैं प्रोजेक्ट का, वो भी 1/9 भाग ही कर रही हैं। 30 लड़के अगले, अगले एक्स दिन काम करते हैं और प्रोजेक्ट का एक तिहाई हिस्सा पूरा करते हैं। क्वेश्चन यहीं से ही शुरू हो गया भाई। मैं अब आपको समझाता हूं। मैं ये कहता हूं कि जो लड़कियां हैं, 24 लड़कियां 4 दिन में प्रोजेक्ट का 1/9 हिस्सा कर रही हैं। एक बटे, ये देखो हिंदी में लिखा हुआ है 1/9 हिस्सा। 30 लड़के एक्स दिन में, 30 लड़के एक्स दिन में क्या कर रहे हैं? ये अपनी गर्ल है, 24 लड़कियां हैं, 30 लड़के हैं, एक्स दिन में आ, एक तिहाई, ठीक है, मान लिया, मान लिया भाई, ठीक है। एफिशिएंसी निकालूं, निकाल लो, बराबर कर दिया। हम्म, ये कट गया भाई अपने पास वन बाई थ्री बार, तो ऊपर थ्री आ जाएगा। ये कटा मैंने 10 बार, तो ये हो जाएगा 8, और 2 से कटेगा 2 बार, ये हो जाएगा 5। तो गर्ल, या फिर मैं कह सकता हूँ मैन और boy and girl, boy and girl, इसको बॉय लिख देते हैं भाई, वरना फिर लड़के बुरा मानेंगे ना। बॉय एंड गर्ल, तो सर ये आ रहा है आठ दूनी सोलह तिया अड़तालीस, और गर्ल की एफिशिएंसी पाँच एक्स। यहां तक किसी को कोई परेशानी, कोई दिक्कत, कोई टेंशन, कोई समस्या है तो बोलो, वरना यहां तक चुपचाप इस चीज को समझते रहो कि जो मैंने क्या लिखा है। भाई मैंने एमडीएच लगा दिया, ये मेरी एफिशिएंसी निकल कर आ चुकी है। ये बात आपको क्लियर है क्या, पहले तो ये बता दो। बोले सर डेफिनेटली क्लियर है, कोई इशू नहीं है यहां तक।
ठीक है, ये अगर आपकी एफिशिएंसी निकल कर आ गई है तो क्या मैं ये कह सकता हूं क्या कि भाई टोटल वर्क हम निकाल पाएंगे क्या सर? बिल्कुल निकाल पाएंगे, आप निकालने की कोशिश तो करिए पहले। तो टोटल वर्क के लिए मैं बॉय की एफिशिएंसी को यहां रख देता हूं, तो टोटल वर्क मेरे पास कितना हो जाएगा? बोले सर एक तिहाई जो काम है ना वो ये है आपका। बॉय की एफिशिएंसी 48 इंटू तीस इंटू एक्स, सही कह रहा हूं ना डियर? भाई एक तिहाई काम ही तो है ये, 48 इंटू तीस इंटू एक्स, सही कह रहा हूं ना? बॉयज का पांच एक्स है गुरुजी, ना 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 भाई पांच एक्स तो इधर आया ना, तो बॉयज की सामने 48 ही तो होगी, ये गर्ल इधर लिया है मैंने ना, ये ध्यान रखना, वो गड़बड़ गड़बड़ मत करना, ठीक है। यहां तक आपको कोई दिक्कत? टोटल वर्क कितना हो जाएगा? टोटल वर्क तीन से गुणा कर दो सर, तो मैं ये कह सकता हूं 48 इंटू नब्बे इंटू एक्स, तो नौ आठ बहत्तर, कैरी आया सात, नौ चौके छत्तीस और सात तैंतालीस, तैंतालीस सौ बीस एक्स, ये मेरा टोटल वर्क हो गया। आप में से किसी को कोई परेशानी है क्या? कोई दिक्कत? तैंतालीस सौ बीस हमारा क्या आ गया, टोटल वर्क आ चुका है बिना किसी दिक्कत के। यहां मैं, यहां तक हम ठीक है। अब इसने एक चीज बोली गई है, आगे पढ़ते हैं। यहां तक हमने सॉल्व किया है केवल अभी तक ये। अब उसके बाद देखिए, यदि x प्लस चार दिन बाद, तो अब x प्लस चार दिन को देखकर आपको घबराना नहीं है। क्यों नहीं घबराना? क्योंकि x प्लस चार दिन तो होगा ही ना भाई, चार दिन ये रहे और x दिन वो रहे, तो इतना काम तो हो चुका है, इतना काम तो हो चुका है। X प्लस चार दिन के बाद चौबीस लड़कियां और तीस लड़के मिलकर काम करते हैं और शेष काम को इतने दिन में करते हैं, तो तीस लड़के मिलकर संपूर्ण काम को कितने दिन में करेंगे? मेरी बात आपको समझ में आ रही है क्या भाई? समझ में आ रही है नहीं आ रही? तो शेष काम कितना, अरे शेष काम कितना, इस टोटल वर्क का बचा हुआ हिस्सा, तो एक बटे नौ और एक बटे तीन काम ही तो हुआ है। अगर मैं इसको सॉल्व करके देखता हूं तो चार बटे नौ काम हुआ है, तो शेष काम कितना, पांच बटे नौ। तो देखो तैतालीस सौ बीस का पांच बटे नौ कितना आ रहा है, नौ नौ चौके छत्तीस, नौ आठ बहत्तर, चौबीस सौ एक्स। तो चौबीस सौ एक्स काम कौन कर रहा है? चौबीस सौ एक्स काम कौन कर रहा है? चौबीस लड़कियां अड़तालीस लड़के इतने दिन में कर रहे हैं। चौबीस चौबीस लड़कियां यानी कि चौबीस इंटू पांच एक्स, एफिशिएंसी पांच एक्स, और अड़तालीस लड़के, नहीं कितने लड़के हैं, तीस लड़के अड़तालीस की एफिशिएंसी से, तीस लड़के अड़तालीस की एफिशिएंसी से कितने दिन में कर रहे हैं, छह सही दो बटे तीन यानी कि बीस बटे तीन। हाँ अच्छा क्वेश्चन है, टाइम लेगा लेकिन समझ में आना जरूरी है। ठीक है सर, कोई इशू नहीं है। अब बस सॉल्व वॉल्व करना है, तो बीस से काटो पहले तो आप, कितनी बार जा रहा है, पहले तो ये चला जाएगा बारह सौ, एक सौ बीस बार, कोई दिक्कत नहीं। तीन से गुणा भी कर दिया, तीन सौ साठ एक्स बराबर एक सौ बीस एक्स प्लस, गुणा मत करना, तीस इंटू अड़तालीस, दो सौ चालीस एक्स बराबर तीस इंटू अड़तालीस, चौबीस, जीरो से जीरो जीरो काटा, एक्स बराबर आ गया छः, ये लो एक्स बराबर छः आया है। यहां तक कोई टेंशन? बोले नहीं सर। अभी बस एक्स बराबर छः आ गया। क्वेश्चन क्या कह रहा है, तीस लड़के मिलकर पूरे काम को कितने दिन में करेंगे? आप मुझे बताओ, तीस लड़के एक्स दिन में कितना करते हैं? तीस लड़के एक्स दिन में कितना करते हैं? एक तिहाई। तो पूरा काम तीन एक्स दिन में, यानी कि अठारह दिन में। एक्स बराबर तो छह आ ही गया। मैंने कुछ किया ही नहीं, आप इसको सिंपल लेके चलो ना, आप इसको लाइन बाई क्यों गिन रहे हो? क्वेश्चन की क्वालिटी को देखो भाई, क्वेश्चन है ही उस तरह का जहां आपको थोड़ा सा लगाना पड़ेगा भाई दिमाग, और ये कठिन नहीं है। अगर आप इसको सोचोगे ना कि यार मैं तो नहीं करूंगा, मतलब नहीं है, नुकसान आपका है, नुकसान किसी और का थोड़ी ना है। आप तो समझो कि यार कितना बढ़िया क्वेश्चन देखने को मिल रहा है, अगली बार आएगा तो मैं इसको करूंगा। सोच का ही फर्क होता है, बाकी टॉपर भी वही है और आप भी वही हो, बस अच्छा है। नेक्स्ट ये देखिए लास्ट क्वेश्चन, ये भी शानदार है, अब इसमें भी दिमाग लगेगा, वो तो लगाना ही पड़ेगा भाई। लास्ट क्वेश्चन, फिर time and pipe and cistern शुरू करते हैं। ये किया किसी ने? देखो, ए अकेले किसी काम को एक्स दिन में पूरा कर सकता है। अब ए ने अकेले साढ़े छह दिन काम किया, तो ए ने अकेले साढ़े छह दिन काम करवा दिया, है ना, तथा इसके बाद उसके स्थान पर बी एवं सी ने मिलकर शेष कार्य को तीन दिन में किया। बी और सी ने मिलकर, सही बात है, शेष कार्य को किया, ठीक है गुरुजी। अब बोला जा रहा है अकेले बी और सी संपूर्ण कार्य, अकेले काम को अकेले काम करते हुए बी और सी, बी ले रहा है पॉइंट फाइव एक्स और सी ले रहा है आठ दिन, यानी कि आठ दिनों में टोटल काम हो जाएगा क्या? हाँ। लेकिन ये चीज मेरे को दिमाग में आ गई कि बी अगर पॉइंट फाइव एक्स ले रहा है और ए अगर एक्स ले रहा है तो क्या मैं ए और बी को रिलेट कर सकता हूं क्या? हाँ, यानी कि कौन ज्यादा एफिशिएंट है? बी ज्यादा एफिशिएंट है, राइट? यस। यानी कि यहां अगर बी तीन दिन ले रहा है तो ए कितने लेगा? छह दिन। कम ऑन, ऐसा क्यों किया? एफिशिएंसी को एक सिंगल वेरिएबल बनाने के लिए। तो यहां हमारे पास आ गया बारह पॉइंट पांच ए बराबर फाइव सी, ए अपॉन सी का रेशो जो आ रहा है वो आ रहा है पचास बटे बारह पॉइंट एक सौ पच्चीस, पच्चीस दूनी पचास और पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस। कम ऑन, अब क्या बोला जा रहा है सर, एक्स क्या होगा? तो ए अकेले एक्स दिन में पूरा काम कर सकता है, ठीक है, या फिर हम कह सकते हैं सी की एफिशिएंसी आ गई, टोटल वर्क हो गया चालीस, तो एक्स का होगा दो का भाग दे दो बीस। कैसा लगा, मजा आया या नहीं आया बताओ? अरे ओ भाई अभी सिंह, इतना टाइम मिलेगा क्या एग्जाम में? पहले कर तो ले भाई यार, मैं रियलिटी बता रहा हूं। अगर ये तुमसे पूछ लेगा ना कि एक से लेके पचास तक की प्राइम नंबर लिख दो, तो अभी बिना पढ़े इसको भी तुम नहीं कर पाओगे छह मिनट के अंदर अंदर भी, आती होगी तो भी। रियलिटी बता रहा हूं अभी, ये अपने अंदर झांक कर देखो। पहले क्वेश्चन नहीं करता है, उससे पहले रोने लग जाता है ना बच्चा, तो वो कभी कुछ सीख ही नहीं सकता जिंदगी में यार। पहले ऐसे क्वेश्चन करके तो देखो, जिंदगी में किया है क्या ऐसा क्वेश्चन, मेरे को बताओ पहले। नहीं किया ना, तो फिर जो चीज तुमने जिंदगी में कभी की नहीं है तो तुम उसके लिए कैसे जज कर सकते हो कि आप कर पाओगे या नहीं कर पाओगे? वो तो यही हो गया कि करना नहीं है, ये तो वही वाली बात हो गई, करना नहीं है इसका मतलब तो सिंपल सी बात है भाई। एक से लेके पचास तक की कितनी प्राइम नंबर होती है अगर ये पूछ लूं ना, तो बिना कंसेप्ट पढ़े तो इसको भी नहीं कर सकते तुम छह सात मिनट के अंदर अंदर।
तो यही है, इसलिए दिमाग यहाँ रखो पहले, सीखने से पहले कमेंट करते हो तो ये क्या सीख लोगे तुम बताओ। मैं इतनी मेहनत कर रहा हूं, ऐसे क्वेश्चन निकाल के तुम्हें करा रहा हूं, क्या करा रहा हूं मैं? अब तुम्हें तो तुम्हें मतलब ही नहीं है इनसे, क्योंकि तुम्हें तो बस ये लग रहा है कि बड़ा हो गया, अब क्या है, तीन लाइन का क्वेश्चन नहीं है ये। बुद्धि नहीं चलाएंगे तो फिर सीख भी नहीं पाएंगे भाई, फिर तुम जिंदगी भर खुद को दोष देते रहना या टीचरों को भी। तो ये क्वेश्चन था क्लासिक, यहां तक जो मैंने आपको बताया। भाई मैं तो अपनी तरफ से मेहनत कर रहा हूं, बाकी जैसे बहुत सारे बच्चे हैं, अभी अकेला नहीं है, उसकी तरह के बहुत सारे बच्चे हैं जो केवल ये जज करने आते हैं कि एक लाइन में हो गया तो ठीक है, उसको आता है तो ठीक है, जबकि कुछ सीखने को मिलता है वो यहाँ यूट्यूब पे नहीं सोचते हैं कुछ बच्चे कि यार इतना अच्छा सीखने को भी मिल रहा है यार, कम ऑन यार सीखता हूं। कोई बात नहीं, नहीं आएगा, ध्यान नहीं रहता ना, क्योंकि हम तो हमेशा जज करने आते हैं, ये आएगा थोड़ी, ऐसा थोड़ी आता है, इसलिए, जबकि पेपर का क्वेश्चन है। चलिए अब हम चलते हैं आगे। पाइप और सिस्टर्न, हेडिंग डाल लो और हेडिंग ही डाल के रखना बस, क्योंकि क्वेश्चन फिर शुरू करने वाले हैं डायरेक्टली हम। Pipe and cistern, sir फर्क क्या है टाइम एंड वर्क और इसमें? अब खासा फर्क नहीं है डियर। पाइप और सिस्टर्न का सबसे बड़ा लॉजिक यही है कि यहां पर एक टैंक होता है, अब टैंक आपका एज ए टोटल वर्क लिया जाता है। भाई जो टैंक की कैपेसिटी है ना, उसको एलसीएम के तौर पर नामते हैं अपन। जैसे कि भाई मान टाइम एंड वर्क को अगर रिलेट करना है ना, तो हम टैंक की कैपेसिटी को कैसे निकालेंगे, एलसीएम लेकर, ठीक है। चलिए, हाँ एक बच्चा कह रहा है रोहित कुमार सर, हाँ आप ही तो वर्ल्ड के ग्रेट मैथ टीचर, हद है सर, गुस्सा करने से क्या होगा। नहीं भाई मैं थोड़ी कह रहा हूं पढ़ भाई, मैं नहीं कह रहा हूं। रोहित एहसान क्यों कर रहा है मेरे पे यार? हाँ यही काम अगर, अगर पेड़ में हो रहा होता ना तो भाई सर यार बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, पेड़ में पढ़ाते हैं ना वो, पैसे लेते हैं तो अच्छा है। तो तुम जैसे लोगों के लिए तो अब ठीक है, अब ऑनलाइन ओपन प्लेटफॉर्म है, तुम जैसे आ भी जाते हो नालायक लोग, लेकिन डिजर्व ही नहीं कर सकते, तुम्हें लग ही नहीं सकती कभी ये स्टडी। जब तुम किसी पर भरोसा नहीं कर सकते तुम्हें पढ़ाई लग भी नहीं सकती, सच बता रहा हूं, नहीं लग सकती भाई। जिंदगी में यही होता है, अगर कोई भी, कोई भी काम ले लो आप लाइफ में, अगर मन से करोगे तो ही, विश्वास करोगे तो ही वो चीज दिख पाती है। कहते हैं ना कि ईश्वर हर किसी को क्यों नहीं दिखता, श्रद्धा ही नहीं बची भाई। कर लोगे क्या हजार साल तपस्या? नहीं होती है, बस इसलिए नहीं दिखता है तो अभी भी।
ये बात है। और तुम जैसे स्टूडेंट, रोहित जैसे स्टूडेंट, रोहित कुमार जैसे स्टूडेंट की वजह से लाखों लोगों की लाइफ भी खराब हो सकती है। हालांकि अपन को फर्क नहीं पड़ता, ऐसे 25 गए हैं और 25 आए हैं, हाँ ऑब्वियस सी बात है, ये आज की बात थोड़ी ना है। हजारों ने, मैंने कहा ना कि जो लोग दौड़कर नहीं हरा सकते वो तोड़कर हराने की कोशिश करते हैं जीवन में। तो आपको भी यही होगा कि जो लोग आपको, आप पढ़ रहे हो आपको पढ़ने नहीं देंगे, कारण क्या है? क्योंकि वो आपको आगे नहीं निकलने देना चाहते और वो पढ़ तो सकते नहीं है, तो वो इन चीजों को करके आपको परेशान करेंगे। सेम काम है, ठीक है। तो यही वाली बात है। तो चीजें अच्छी पढ़नी है पढ़ो, नहीं पढ़नी है मत पढ़ो, क्योंकि फर्क नहीं पड़ता उस चीज से। अगर मैं अच्छा पढ़ा रहा हूं तो डेफिनेटली पढ़ने वाले पढ़ेंगे, वरना कोई बात ही नहीं है, बाकी तो टेंशन ही खत्म। चलिए अब वही वाली बात है, मैं भी, मैं भी, मेरे भी कभी-कभी दिमाग में आता है कि यार ये खामोखा क्यों 11 बजे वाली क्लास में सारी थ्योरी पढ़ा रहा हूँ, बंद कर देता हूँ, क्या फर्क पड़ेगा, मेरा फाउंडेशन बैच चल ही रहा है, आराम से पेड बैच, पेड बैच पढ़ाऊंगा, भाई इतनी वैल्यू तो मार्केट में है ही कि खूब बढ़िया पेड बैच चलेगा। लेकिन उन बच्चों की भी सोच लेता हूँ कि चलो ठीक है यार, वो पढ़ रहे हैं तो अच्छा पढ़ें, एक कम से कम उनको एक चीज मिले कि कंटेंट एग्जाम में क्या आता है। नहीं तो दो लोग, लोग तुमने देखा होगा पूरे यूट्यूब पर क्या करते हैं, एग्जाम का रिजल्ट आया तो आ गए, एग्जाम का notificat आया तो आ गए, फिर बैच हो गया प्रमोट, ठीक है, उसके बाद में फिर एक क्लास ले ली, दो क्लास ले ली, फिर खत्म। अब एक क्लास भी मिस हुई है क्या बताओ, आज तक 3 साल का रिकॉर्ड है, मुश्किल से ही नहीं हुई। पेड भले ही एक दो दिन नहीं हो, लेकिन ये वाली फ्री वाली क्लास जरूर होती है ये, लेकिन इन लोग और लोगों के नहीं समझ में आएंगी ये चीजें। चलो स्टार्ट करते हैं चीजों को। Time and work, pipe and cistern. तो time and work, pipe and cistern, capacity की हम बात करते हैं। कैपेसिटी कैसे निकलती है? ये एज ए टोटल वर्क ली जाती है, एज ए टोटल वर्क यानी कि कुल काम। तो मैं कहता हूं कि बिल्कुल भी अलग नहीं है, बिल्कुल भी अलग नहीं है। एज ए कुल काम आपके लिए क्या ली जाती है? कैपेसिटी ली जाती है, जो कि एलसीएम होता है उस तरह का।
ठीक है, हाँ, जो कि एलसीएम होता है उस तरह का। हाँ, तो यहाँ पर आपके सामने Pipe & Cistern का जो कॉन्सेप्ट है टाइम एंड वर्क से बिल्कुल इक्वल है। बस यहाँ पर एक क्या होता है, एक नेगेटिव एफिशिएंसी वर्क करती है। अब नेगेटिव एफिशिएंसी तो हम, एफिशिएंसी को तो हम वर्क टाइम एंड वर्क में बोलते हैं, है ना डियर। एफिशिएंसी को तो हम टाइम एंड वर्क में कंसीडर करते हैं, लेकिन इसी नेगेटिव चीज को हम यहाँ पर क्या बोलते हैं, फ्लो रेट बोलते हैं। जैसे कि कोई भी आ, नल से पानी बह रहा है तो वह किस रेट से बह रहा है, ठीक है। कहते हैं ना कि भाई इस, इस रेट से पानी खाली हो रहा है, तो यहाँ नेगेटिव एफिशिएंसी उस पाइप की प्रकृति के हिसाब से काम करती है, है ना। हाँ, नेगेटिव एफिशिएंसी उस पाइप की प्रकृति के हिसाब से काम करती है, ठीक है ना। हाँ, तो नेगेटिव एफिशिएंसी उस पाइप की प्रकृति से काम करती है। आ, ये आपका इनलेट वाला पाइप होगा, ये आपका आउटलेट वाला पाइप होगा, ठीक है। इनलेट मतलब भरने वाला, आउटलेट मतलब खाली करने वाला। तो उसी उसी के ऊपर डिपेंड करेगी चीज कि इनलेट पाइप क्या होता है, आउटलेट पाइप क्या होता है। पाइप वही है, मतलब हमें, हमें अक्सर ये लगता है कि यार कोई खाली करने वाली पाइप होती होगी क्या, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। प्रॉब्लम बस इतनी सी हो जाती है कि वो पाइप अगर एज ए आउटलेट काम कर रहा है तो वह नेगेटिव एफिशिएंसी रखेगा, और अगर वही पाइप अगर एज ए इनलेट काम कर रहा है तो वही पॉजिटिव एफिशिएंसी रखेगा, और बस कुछ भी नहीं है, बस यहाँ पर चीजें खत्म हो जाती हैं, ठीक है। समझ में आई बात? चलिए आइए अब हम चलते हैं आगे के क्वेश्चन की तरफ, और आगे के क्वेश्चन इस तरह से हैं, ये ले लीजिए। आ, पहला क्वेश्चन करके बताइए। देखिए ए और बी क्या करते हैं सर, ए और बी किसी एक टंकी को पाँच घंटे, बी दस घंटे में भर सकते हैं। तो टोटल वर्क मैंने क्या ले लिया, दस घंटे ले लिया। तो जो एफिशिएंसी आ रही है वो दो आ रही है और ये एक आ रही है। दोनों पाइप एक साथ खोल दिए जाएँ तब टंकी को भरने में कितना समय लगेगा? दोनों पाइप अगर खोल दिए जाएँ तो लगेगा तीन पॉइंट तैंतीस।
बस कुछ भी नहीं था। अब भरने वाले पाइप थे तो ये इनलेट हो गया, यह आपकी क्या हो गई, टंकी की कैपेसिटी हो गई, यानी कि क्षमता हो गई, ठीक है, टंकी की क्या हो गई, क्षमता हो गई, और ये आपका भरने का समय हो गया। तो बात वही रहती है कि उस टंकी की क्षमता में अगर आप लगने वाले समय का भाग दोगे तो ये दो क्या दर्शा रहा है कि जो ए वाली पाइप है वो दो की रेट से भर रही है, बी वाली पाइप है तो यहां हम इसको क्या बोलते हैं, इसको एज ए रेट भी हम लेते हैं। रेट मतलब हमेशा मूल्य वाली रेट नहीं, दर बोलते हैं इसको, है ना, दर। अब दर प्रिंसिपल के हिसाब से लोगे तो ब्याज की दर बन जाएगी, किसी किलोमीटर के हिसाब से लोगे तो मतलब स्पीड की दर बन, मतलब डिस्टेंस की दर बन जाएगी भाई। और अगर टंकी के फ्लो रेट के हिसाब से लोगे तो फ्लो रेट बन जाएगी, बहने की दर। तो दर इस हिसाब से चलती है, दर का कोई अलग अलग मीनिंग नहीं होता, दर दर होती है, ठीक है। चलिए अब आगे अगला देखें एक बार, कंसेप्ट कंसेप्ट सीख जाते हैं आप अपने आप। चलिए चलिए तो कैसे करेंगे, चलिएगा। ए 20 घंटे में और बी 30 घंटे में भर सकते हैं, तो टोटल वर्क अपना हो गया 60, इसकी एफिशिएंसी हो गई 3, इसकी एफिशिएंसी हो गई 2। दोनों पाइप एक साथ खोल दिए जाएं तो टंकी भरने में कितना समय लगेगा, 12। सी। नेक्स्ट, अब पॉइंट्स वाले आ गए तो ये भी आप करिए, सेम है, मैं कोई अलग ही नहीं है कुछ। चलिए ए और बी 37.5 घंटे, बी 12.5 घंटे में भर सकते हैं। लेकिन सर ये तो आता ही नहीं, मैंने कहा भाई ये कुछ है ही नहीं, ये 300 बटे आठ है और ये 100 बटे आठ है।
कैसे सर? अरे वो एक बटे आठ होता है ना, तो वो बारह पॉइंट पांच परसेंटेज में थोड़ी है, नॉर्मल है, तो सौ बटे आठ और तीन सौ बटे आठ। एलसीएम लेना बहुत आसान हो गया, तीन सौ ले लिया। एफिशिएंसी कितनी आ जाएगी? आठ, और ये हो जाएगी चौबीस। भरने वाले दोनों पाइप को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी को भरने में कितना समय लगेगा? तो चौबीस और आठ बत्तीस, बत्तीस, तो तीन सौ बटे बत्तीस, पच्चीस या पचहत्तर, पचहत्तर बटे आठ, nine point three seven five, option number C. Next करिए, चलिए। पाइप ए एक टंकी को बारह मिनट में, पाइप बी उसी टंकी को अठारह मिनट में खाली कर सकता है। अब यहां बस क्वेश्चन को पढ़ना है, ये भर सकता है और देखो ये खाली कर सकता है। अब पता लग गया ना कि फर्क कुछ नहीं है, दोनों है तो पाइप ही, लेकिन ये आउटलेट है। तो आपने छत्तीस टंकी की क्षमता मान ली, ये हो गया सर तीन की दर से भर रहा है और ये माइनस का टू आएगा। क्यों? क्योंकि ये एक जो पाइप है ये एक आउटलेट है और उसका अंदाज हमें क्वेश्चन को अच्छे से पढ़कर ही लग पाएगा। दोनों को एक साथ खोल दिया जा रहा है, तो दोनों को खोलने पर टंकी भरेगी या खाली होगी? टंकी भरेगी तो सही, लेकिन एक की दर से। तो छत्तीस यूनिट को या छत्तीस की कैपेसिटी को भरने में कितने टाइम लगेगा? Thirty six minute. Oh my God, thirty six. दोनों को खोल दिया जाए तो कितनी देर में भर जाएगी? थर्टी सिक्स मिनट आंसर होगा इसका। ऑप्शन में नहीं है कोई बात नहीं, लेकिन इसका आंसर क्या होगा? थर्टी सिक्स मिनट होगा। नेक्स्ट, चलिए, ए एक टंकी को 24 मिनट में, बी उस टंकी को 20 मिनट में खाली कर सकता है। टोटल वर्क मैंने मान लिया 120, ठीक है। ए की जो क्षमता आ रही है वो कितनी आ रही है, 24 पंजे 120। अब ये जो खाली कर रहा है वो माइनस छह से कर रहा है, देखिए खाली करने वाला है ना। अब टंकी खाली होगी या दोनों को खोलने पर? टंकी निश्चित तौर पर खाली होगी, अब भरी नहीं सकती टंकी। दोनों नल एक साथ खोल दिए जाते हैं तो टंकी खाली होने में कितना टाइम लगेगा? तो टंकी पूरी भरी हुई है तो खाली होने में 120 मिनट यानी कि दो घंटे लगेंगे। अब ये बोला जा रहा है कि टंकी क्या हो रहा है, हाँ टंकी पूरी तरीके से मतलब भरी हुई है तभी तो खाली होगी, वरना कुछ है ही नहीं। तो इसी तरह से आपको मानना भी है, है ना डियर। चलिए तो दो घंटे आंसर आ जाएगा, क्योंकि टंकी निश्चित तौर पर खाली हो रही है। अब पूरी भरी हुई टंकी को अगर खाली करना है तो वह 120 मिनट है लेगा, और 120 मिनट को हम दो घंटे ही बोलते हैं। नेक्स्ट करेंगे। चलिए आज साढ़े छह बजे टेस्ट होगा, काफी अच्छा टेस्ट होगा और आप सारे क्वेश्चन भी बनाएंगे टेस्ट में, ये मुझे पूरा भरोसा है। चलिए पी और क्यू मिलकर एक टंकी को छह घंटे में भर सकते हैं, पी दस घंटे में भरता है, तो टोटल वर्क मैं कहता हूं अकेला दस घंटे में भरता है, और ठीक है भरने वाली बात है तो तीस ले लो, तो पी और क्यू की एफिशिएंसी आ गई या दर आ गई, और ये आ गया तीन। तो बोला जा रहा है क्यू अकेला, तो बस वही वाली बात है, यहां दो हो जाएगा क्योंकि पी अगर आपका तीन है तो क्यू दो होगा, तो तीस बटे दो यानी कि पंद्रह, पंद्रह घंटे, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट दो पाइप मिलकर एक टंकी को 7.2 घंटे में भर सकते हैं, यानी कि दोनों पाइप मिलकर।
और पहला पाइप मिलकर 12 घंटे में भरता है। तो टोटल वर्क क्या लेना है आपको, देखो ऐसा लो जो 7.2 से भी कट जाए, 36 ले लो, जिससे कि कट जाएगा 5 बार और ये हो जाएगा 3 बार। तो दूसरा वाले की क्या आ गई, 2 आ गई, तो दूसरा पाइप अकेले वही 18 घंटे में। कुछ ही नहीं है, कठिन थोड़ी है ये चैप्टर, ये तो हो गया, मतलब एक तरीके से पूरा ही कंप्लीट है। अब थोड़ा सा मजा आएगा जब कोई होल वोल आएंगे। अब लीजिए करिए, चलिए। एक जग में दो छिद्र हैं, पहला छिद्र जग को 15 मिनट में खाली कर देता है, दूसरा छिद्र 20 मिनट में खाली कर देता है। ठीक है, वो वही है ना, मैंने कहा था कि दोनों सेम जैसे हैं। आ, यदि रिसाव एक निश्चित दर से हो रहा है तो दोनों छिद्रों से जग जग कितनी देर में खाली हो जाएगा। जग मान लीजिए 60 का है तो 15 चौके 60 और 20 तिया 60, अब दोनों ही खाली करने वाले हैं तो 60 बटे सात, सात सात आठ सौ छप्पन, आठ सौ छप्पन चार, ऑप्शन नंबर डी आंसर हो गया। क्लियर? चलिए, नहीं जीतू माली अभी लेवल इतना ही रहेगा भाई, अभी लेवल इतना ही रहेगा, है ना। सामने ध्यान दो, पढ़ाई करते रहो बस। टाइम एंड वर्क में भी तुम पढ़ रहे थे, आया ना सब चीज, सब चीज लाइन वाइज चली ना, चली नहीं चली बताओ जीतू माली? हाँ भाई पढ़ लो पहले। एक टंकी को 12 घंटे में भरता है सर, परंतु टंकी की तली में छेद होने के कारण 15 घंटे में भरता है। सुनना बात को, यानी कि टंकी की तली में एक छेद है, उसकी वजह से टाइम ज्यादा लग रहा है सर। तो टोटल अगर आपका 60 है तो यहां पर आ गया 5 और यहां पर आ गया आपका 4। ठीक है, तो आप मुझे ये बताइए कि भरने वाली पाइप तो 5 की दर से भर रही है, जब ये होल भी साथ में है तो 4 क्यों आ रहा है? ये तो 5 है, वो भी प्लस में। सर ये भरेगी कैसे बता, क्योंकि बोला जा रहा है कि भाई 15 मिनट में भरता है, यानी कि प्लस में ही आएगा, लेकिन यहां होल जो है वो माइनस एक से खाली कर रहा है, ठीक है, यानी कि एक आपकी क्या आ गई, एफिशिएंसी आ गई नेगेटिव वाली, यानी कि छेद टंकी को कितनी देर में खाली करेगा, साठ घंटे में। ठीक है, चलिए तो साठ घंटे में भरेगा। नेक्स्ट, हम्म, क्या नाम है, रामानंद मिश्रा। रामानंद मिश्रा कोई प्रॉब्लम है क्या भाई? बोलो, कोई प्रॉब्लम आ रही है तो बताओ भाई, प्रॉब्लम का फिर सॉल्यूशन करें। हाँ, मतलब समाज इन अपवादों के साथ जीता ही है यार, कुछ भी कर लो। मतलब मुझे इन बच्चों के सिस्टम समझ में नहीं आता कि भाई ये मतलब क्या चाहते हैं। कहते हैं ना कि हम हमेशा हर कोशिश करते हैं कि यार इन बच्चों को अच्छे से अच्छी शिक्षा दी जाए, और क्या हो सकता है भाई, मेरे माध्यम से मैं क्या कर सकता हूँ, एक एजुकेशन प्रोवाइड करा सकता हूँ हर एक बच्चे को जो सही हो, ठीक हो, मतलब लेवल के अकॉर्डिंग चला जाता है। अल्टीमेटली पता नहीं ऐसे ये लोग, मुझे ऐसा लगता है ये चाहते हैं जैसे जिनके पेड कोर्सेज चलते हैं, अब जैसे मैं पढ़ा रहा हूँ तो ऑब्वियस सी बात है सबका बिजनेस खराब होता है, तो कहीं ये भी दिक्कत हो सकती है कि वो बैठे बैठे ये सोचते हो यार कि यार हम तो इतना दे ही नहीं पा रहे हैं, ये तो फ्री में ही इतना हो रहा है, ये भी मेंटेलिटी हो जाती है, तो शायद वो भेज देते हो इनको कि भाई जाके ऐसा बोलो क्लास में। क्योंकि मेरी क्लास का क्या है, अलग से एक सिस्टम है कि पहले हर एग्जाम लेवल, लास्ट में मेंस एग्जाम लेवल, ऐसे ही चलता है। क्योंकि Pipe & Cistern आज शुरू किया, कल खत्म कर दिया, फिर भाई अभी पूरा पढ़ना है तो फिर पेड कोर्स में आना, ऐसा नहीं चलता मेरा। ये बात सही है यार, मतलब हर कोई काम अच्छे से, जो कहते हैं ना कि भाई बढ़िया काम करना चाहते हैं, लेकिन ये कुछ लोग हैं जो नहीं करने देते हैं और ना करने देंगे, ऐसा लगता है। चलो यही करते हैं आज क्लास समाप्त, और फिर इनका इलाज भी करते हैं इन सभी बच्चों का कुछ ना कुछ।
ठीक है, मूड खराब हो जाता है यार, इतना सारा कंटेंट रहता है ना दिमाग में, इतना सारा कंटेंट रहता है, मतलब कि क्या दे दें, मतलब ऐसा होता है प्रिपेयर होके आते हैं कि भाई इतना बेस्ट पढ़ाना है, इस तरह से कंटेंट देना है, तो वो सारी चीजें खत्म हो जाती हैं इन कुछ पाँच सात बच्चों की वजह से। हालाँकि मैं फिर भी अपने आप को बैलेंस रखता हूं कि ठीक है चलो ऐसे, लेकिन मैं इन बच्चों से पूछना चाहता हूं कि भाई तुम अगर किसी के नुमाइंदे हो तो चुपचाप पढ़ो यार, क्या मतलब आ रहा है तुम्हें। लेकिन फिर भी ये बोलते हैं तो मेरे को ये लगता है कि क्यों, कारण क्या है, मतलब कोई रीजन तो रहे कि भाई आप कुछ कहना चाह रहे हो, आप अपनी बात रखो ना, ऑनेस्टली रखो, हर चीज मिलेगी। मैं मैं अपने हर एक क्वेश्चन में देखो, अभी जैसे मैंने टाइम एंड वर्क खत्म किया तो टाइम एंड वर्क के सारे क्वेश्चन बहुत बेस्ट हैं, ये नहीं करे होंगे आपने कहीं, किताबों में नहीं मिलेंगे, आप देख लेना चाहे जाके, मिल ही नहीं सकते क्योंकि पेपर में आए हुए हैं, पेपर में जिस तरह के क्वेश्चन आते हैं वही मैं आपको करा रहा हूं एक्चुअल वाले, तो जरूरी है ये चीज, है ना। लेकिन फिर भी चलो इनके दिमाग में कुछ चीजें आएंगी या फिर हो सकता है हर कोई अपने हिसाब से सोचता है। नहीं नहीं, बात सॉरी बोलने की नहीं, बात ये है कि ये लोग क्या चाहते हैं, बात समझ में नहीं आती ना बात कि भाई आप लोग क्या चाहते हो, ये तो क्लियर हो कम से कम, जिससे कि मैं उस हिसाब से काम करूं, जिससे कि आप लोग पढ़ो अच्छे से। मेरे हिसाब से तो सब ओके है, मतलब ऐसा कुछ दिक्कत नहीं है, लेकिन फिर भी अगर कोई प्रॉब्लम है या स्पेशली कुछ बात है तो बताओ मेरे को, कम से कम चीजें तो समझ में आए ना। अब चीजें नहीं समझ में आएंगी तो इंप्रूवमेंट कैसे करेगा सामने वाला। बात इसकी नहीं है कि अपन अच्छा नहीं करना चाहते, अपन तो बहुत बेस्ट दे रहे हैं यार, कोई नहीं देता। मैंने देखा है पूरे यूट्यूब पे कि अगर वास्तव में रात को आठ बजे वाली क्लास बंद हो जाए, एक एग्जांपल ले रहा हूं, या ये बंद हो जाए तो बच्चा कैसे पढ़ेगा, क्या मतलब कैसे प्रैक्टिस करेगा। नहीं, रेगुलर कोई नहीं है, कोई आ रहा है टाइम पे, नहीं आ रहा है, कोई कहीं जा रहा है, कोई कहीं जा रहा है, लेकिन प्रायोरिटी मेरे लिए सबसे पहले आप लोगों, प्रायोरिटी मेरी आप लोगों सबसे पहले। आपने देखा होगा कई बार लाइफ में कितने भी, मतलब इतने साल हो गए पढ़ाते पढ़ाते मेरे को, प्रायोरिटी पता लग जाती है किसी टीचर की क्या है। तो मेरी फर्स्ट प्रायोरिटी आप हो, इसलिए मैं सारी चीजें आपको सिस्टमेटिक तरीके से दे रहा हूं। आगे आराम से अच्छे अच्छे क्वेश्चन आएंगे, आधा बंद हो, ओपन क्लोज, लेकिन फिर भी समझ में नहीं आता। देखो ये नौ बजे आठ बजे चलता है, सब आएगा ही, है ना। करेंगे, कल करेंगे पार्ट टू में। और जो लोग खुद अपनी गलती नहीं मानते वक्त मनवा लेता है, तो हालांकि अभी उनको ये समझ में नहीं आ रहा कि वो कितना गलत कर रहे हैं, वो इवन खुद के साथ ही नहीं बहुत सारे बच्चों के साथ गलत कर रहे हैं वो लोग।
चलिए, तो बस अच्छे से पढ़ाई करते रहो। साढ़े बारह बजे अभी ग्रुप डी की क्लास भी होगी। मैं भी थोड़ा सा विचार करता हूँ, ऐसा नहीं है कि भाई मैं जैसे मैं क्लास ले रहा हूँ खूब बढ़िया कंटेंट जा रहा है, लेकिन अभी भी देखो डिसलाइक्स खूब सारे हो जाते हैं, लेकिन अब यही समझ में नहीं आता ना भाई क्यों, क्या रीजन क्या है, कुछ भी हो सकता है क्या रीजन? सर ने तीन बार पानी पी लिया, ये भी रीजन हो सकता है क्या? तो फिर ये तो मेंटली सिक हो गया आदमी। कोई कोई पढ़ाई का रीजन है ना तो बात चलती है, मानता हूं, एक्सेप्ट करता हूं इस चीज को कि भाई यहाँ हो गया, और कभी इंसान ही तो है, मशीन नहीं है यार आदमी, है ना, ये सब चीजें चलती हैं। साढ़े छह बजे अपना टेस्ट होगा, तो उस टेस्ट को आप दीजिए, जरूर दीजिए। साथ के साथ ntpc ग्रुप डी आ, आपका ये चलता है, मतलब रेगुलर आठ बजे मॉक टेस्ट चल रहा है, कितने ही मतलब डेढ़ से दो से दो ढाई साल होने वाले हैं, लगातार चल रहा है, चलता रहेगा। पढ़ा रहा हूं, पढ़ते रहो, ठीक है। साहिल टेन कोड लगाकर आपको जुड़ना है। ये मेरा फाउंडेशन बैच है, काफी मेहनत चल रही है इसमें, और ये मेहनत ऐसी ही चलती रहेगी और उस मुकाम पर ले जाया जाएगा आप लोगों को जहां आप अपने आप को एक ऐसा महसूस करोगे इलाइट, आज गजब का। ये मेरा फाउंडेशन बैच है जिसमें सब कुछ मतलब बहुत बेस्ट तरीके से आपको पढ़ाया जाने वाला है, ठीक है। सीईटी के लिए टारगेट करो, हर एग्जाम को बढ़िया तरीके से पढ़ाई करो। Unacademy लर्नर ऐप पर चल रहा है ssc एग्जाम में, गेट सब्सक्रिप्शन पर जाइए, चौबीस महीने का कोर्स लीजिए, Sahil ten as a code लगा दीजिए। यहाँ पर आज मैं बाइनरी वाइनरी पढ़ा दी, हेक्साडेसिमल ऑक्टल ये पढ़ाऊंगा। प्रोसीड टू पेपर जाकर आपको जुड़ना है मेरे साथ, Sahil ten as a code लगाकर। सभी गवर्नमेंट एग्जाम किसी की तैयारी करते हो, Unacademy पर Sahil ten as a code लगाकर जुड़ सकते हो। आ, रेज एंड फीचर भी आपको Unacademy पर मिल रहा है, जहां पर आप डाउट पूछ सकते हो, बात कर सकते हो क्लास में। ये ऑफर जो है वो सारे मिल जाएंगे साहिल टेन लगाते ही, ठीक है। और आ, ये कॉम्बैट है जहां पर हर संडे पेपर होता है Unacademy पर बारह बजे संडे को, तो साहिल टेन लगाकर उस कॉम्बैट में भी आप जुड़ सकते हैं, ठीक है। और बस ये टेलीग्राम है, यहाँ पर आपको लिंक और पीडीएफ मिल जाएगी इस क्लास की। और लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, ठीक है। पढ़ाई करते रहिए यार, मैं बेहतर से बेहतर कोशिश कर रहा हूं, और जो भी कमी हो उसे कमेंट में जरूर लिख दिया करिए कि भाई ये कमी है। हाँ, जो वैसे ह्यूमन एरर्स होती हैं, कभी पांच की जगह छह लिख दिया गलती से, फिर बाद में देखा कि अरे यार छह लिख दिया, उनको एरर के तौर पर मत लिया करिए, क्योंकि ये तो माइंड की में चल जाता है, तो कभी कभार गुणा भाग में गलती हो जाती है ना, है ना। और टेंशन वेंशन लेने की जरूरत नहीं है, चीजें तो भाई मैं जो भी बेटर है उससे भी बेटर करने की कोशिश करता हूं। तो कहीं भी कोई भी शिकायत हो ना तो वो शिकायत आप दो, क्योंकि शिकायत से ही इंप्रूवमेंट आएगा, वरना नहीं आ पाएगा। हम्म।
हम्म ठीक है ना। तो पढ़ाई करते रहिए, और जो नापसंद करने वाले विद्यार्थी हैं उनकी नापसंद का कारण बता दो बस मेरे को, तो आप तो हो सकता है कि क्या पता हम बेटर कर पाए, है ना, नापसंद होने का। एज ए पढ़ाई, अगर आप किसी इंसान को, जैसे मान लो आप सांप को पेड़ पे चढ़, क्या कहते हैं, दौड़ने के पर्पज से या कछुए को दौड़ने के पर्पज से जज करोगे तो नहीं हो पाएगा। मुझे करना है जज तो टीचिंग के पर्पज से करना, ये मत कहना कि सर तीन बार पानी पी लेते हैं, सर आपने दो बार मिटा दिया, ऐसे जज मत करना, उसी उसी हिसाब से करना, ठीक है, तो उससे पता लग पाएगा, ठीक है ना। हाँ, और पढ़ो फिर रेगुलर, अगर आपको कुछ सीखना ही है तो पढ़ो, रेगुलर पढ़ो, बस रेगुलरिटी ही सबसे बड़ी चीज़ है आपके लिए, ठीक है। तो अपना ध्यान रखें, take care, love you all. मिलते हैं आपसे अगले लेक्चर साढ़े बारह बजे, और साढ़े छह बजे टेस्ट होगा, आठ बजे मॉक टेस्ट होगा, जरूर लगाएं। Love you, bye.